नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आयुष और आप लोग देख रहे हो techflixx. तो आज हम unboxing करने जा रहे हैं एक बजट 5G स्मार्टफोन की, जो कि मात्र तेरह हज़ार रुपये में आता है। इस फ़ोन का नाम है vivo t2x। तो चलिए बिना समय बर्बाद किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और फ़ोन की जल्दी से हम लोग unboxing कर देते हैं। बॉक्स आप लोग कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा, उसके पीछे आप लोग को सारी डिटेलिंग वगैरह लिखी हुई है। चलिए जल्दी से बॉक्स ओपन करते हैं और देखते हैं इसमें आप लोग को क्या क्या चीज़ें मिलती हैं। तो सबसे पहले आप लोग को रखा हुआ मिल जाएगा फ़ोन हमारा, जो कि आप लोग का अरोरा गोल्ड कलर में है। इसको साइड करते हैं और देखते हैं इसमें आप लोग को क्या क्या चीज़ें मिल जाती हैं। उसके बाद हम लोग को मिल जाएगा एक ट्रे जिसके ऊपर फ़ोन रखा हुआ था। उसके बाद मिल जाएगा I M E I number. उसके पहले मिलेगा हम लोग को एक टी पी यू केस जो कि ट्रांसपेरेंट सा है। उसके अलावा हम लोग को मिल जाएगा इसमें क्विक स्टार्ट गाइड जो कि फ़ोन को ऑन करने काम आती है। उसके बाद आप लोग वारंटी कार्ड भी है इसमें, जो जिससे आप लोग अपने फ़ोन की वारंटी क्लेम कर सकते हैं। इसमें आप लोग को चार्जर मिल जाएगा जो कि आप लोग का पाँच वोल्ट दो एम्पियर यानी अट्ठारह वाट का चार्जर है। ये फास्ट charging तो है लेकिन उतनी ज़्यादा फास्ट नहीं जितनी आप लोग को इस प्राइस रेंज में मिलनी चाहिए। इसके अलावा इसमें आप लोग को एक टाइप सी केबल ही रखी हुई मिल जाएगी जिसकी क्वालिटी भी डिसेंट है। मतलब तेरह हज़ार रुपये में इससे अच्छा फ़ोन और इससे अच्छी क्वालिटी कोई जल्दी दे नहीं सकता। आप लोग देख सकते हैं केबल को। उसके बाद आप लोग उसमें मिल, मिल जाएगा सिम इजेक्टर पिन। चलिए अब जल्दी से फ़ोन को देखते हैं फ़ोन में आप लोग को क्या क्या चीज़ें मिल जाती हैं। तो फ़ोन को इसके प्लास्टिक रैप से हटाते हैं और ये है हमारे फ़ोन का फर्स्ट लुक जो कि अरोरा गोल्ड कलर में आता है। ये मैंने सिक्स वन ट्वेंटी एट लिया है, मतलब इसमें छः जी बी रैम है और one twenty eight G B इसकी इंटरनल स्टोरेज है। पीछे आप लोग को इसमें डुअल कैमरा सेटअप मिल जाएगा। कैमरे के मामले में बात आगे करेंगे। ये फ़ोन आप लोग को यूनी बॉडी डिज़ाइन में नहीं मिलेगा, इस साइड से आप लोग को स्क्वायरिश शेप में मिलेगा। इसमें आप लोग को साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है और इसमें आप लोग को वॉल्यूम बटन भी मिल दी गई है। नीचे आप लोग को इसमें लाउड स्पीकर मिल जाएगा, टाइप सी पोर्ट मिल जाएगा, माइक्रोफोन मिल जाएगा और आप लोग इसमें ईयरफोन जैक का गड्ढा भी आता है। ऊपर आप लोग को इसमें सिम ट्रे मिल जाएगी। याद रखिए आप लोग को इसमें हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलेगा, यानी आप लोग दो सिम कार्ड और एक एसडी कार्ड एक साथ नहीं चला सकते। फ़ोन के ऊपर जब इसका बैक कवर हम पहना देते हैं तो आप लोग देख सकते हैं कितने अच्छे से फिट हो जाता है। उसको काफ़ी मेहनत भी लगती है इसको फिट करने में। अगर आप लोग को कैमरा में दिख रहा हो तो इसमें मोबाइल आपका थोड़ा नीचे है, मतलब कवर थोड़ा उठा हुआ, जिससे आप लोग के फ़ोन की प्रोडक्शन थोड़ी ज़्यादा और बढ़ जाती है। इसके अलावा चलिए बात करते हैं फ़ोन के बारे में। तो फ़ोन में इसमें आप लोग को साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलेगा जो कि काफ़ी अच्छी खासी स्पीड से वर्क करता है, क्योंकि ये वीवो है तो वर्क अच्छे से इसको करना है। अगर इसकी ब्राइटनेस बारे में बात करें तो इसमें आप लोग को सिक्स फिफ्टी निट्स की आउटडोर विजिबिलिटी ब्राइटनेस मिल जाएगी, जो कि काफ़ी ज़्यादा मतलब रेंज में इस सेगमेंट के फ़ोन में काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और इसमें आप लोग को एक ऑटोमेटिक ब्राइटनेस भी मिल जाती है, जो कि ठीक ठाक सी ये भी इसमें काम कर रही है इस समय के लिए। इसके अलावा चलिए जल्दी से चलते हैं अब सेटिंग में और देखते हैं इसमें आप लोग को क्या क्या चीज़ें मिल जाएंगी। तो इसमें आप लोग को फन टच ओ एस थर्टीन मिल जाएगा और आप लोग इसमें एंड्रॉयड वर्जन थर्टीन भी मिलेगा। ये इसमें आप लोग को छः जी बी रैम मिलेगा और इसमें आप लोग छः जी बी रैम अपनी एक्सटेंड भी कर सकते हैं, जो कि बेसिकली आपके इंटरनल स्टोरेज से ही एक्सपेंड हो जाती है।
इसके अलावा अगर बात करी जाए इस फ़ोन में कैमरा की, तो इसमें आप लोग पीछे दो कैमरा मिल जाएगा, फिफ्टी प्लस टू, जो कि वीवो कैमरे के डिपार्टमेंट में काफ़ी ज़्यादा अच्छा है हमेशा से, इसमें कोई दो राय नहीं। इसमें आप लोग कैमरा के सारे मोड मिल जाएंगे और आप लोग इसमें video ten eighty P sixty F P S तक रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसमें कोई फोर के का ऑप्शन नहीं आता। आप लोग कैमरे में काफ़ी सारे मोड जैसे मैंने बताया मिल जाते हैं, मतलब जो जो नॉर्मली चाहिए होता है इसमें आप लोग को व्लॉग मोड करके मिल जाएगा। इसको मैंने कभी पर्सनली अब तक यूज़ नहीं किया है, जब मैं करूँगा तो आप लोग को इसकी वीडियो ज़रूर देंगे। फ्रंट में भी आप लोग को यही सारे मोड मिल जाते हैं, आप लोग देख सकते हैं। और उसमें आप लोग को कैमरा फ्रंट में एट एम पी का कैमरा मिल जाएगा, जो कि डिसेंट सी आप लोग को इमेज वगैरह निकाल के दे देगा। इस प्राइस रेंज में ज़्यादा शिकायत नहीं करनी चाहिए। इसके अलावा अगर देखा जाए आप लोग को ब्लूटूथ, तो इसमें आप लोग ब्लूटूथ का 5.3 मिल जाएगा, जो कि आप लोगों की कनेक्टिविटी थोड़ी सी और ज़्यादा अच्छी कर देता है। और उसमें आप लोग को फाइव जी मिल जाएगा, तो उसमें फाइव जी का आप लोग को छः बैंड मिल जाएंगे। हमें ऐसे पर्सनली यूज़ करने में फाइव जी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई। चलिए आप लोग को हम इसका स्पीड टेस्ट करके दिखाते हैं, इसमें कितनी देर लगती है, मतलब कितनी अच्छी स्पीड देता है ये अपने फाइव जी नेटवर्क पे। तो अगर इसकी फाइव जी नेटवर्क की स्पीड टेस्ट करी जाए तो ये ये लमसम मैं इसको ओखला पे टेस्ट कर रहा हूँ और ये आप लोग को सेवन फिफ्टी तक बहुत आराम से निकाल के दे देगा हमारे एरिया में। तो इसमें कम फाइव जी बैंड होने से कोई डिसएडवांटेज हमको नहीं फील होते हैं, क्योंकि हम लोग के जो जियो का सिम जो जितने बैंड सपोर्ट करता है वो सारे इस फ़ोन में हैं, तो कोई प्रॉब्लम आप लोग को एज यूजुअल देखने के लिए नहीं मिलेगी। इसके अलावा इसमें वाईफाई देखा जाए, इसमें आप लोग को डुअल बैंड वाईफाई मिल जाएगा, यानी आप इसमें टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ और आप लोग इसमें फाइव गीगाहर्ट्ज़ दोनों आप लोग बैंड चला सकते हैं। तो ये था आप लोग का पूरा फ़ोन। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को तुरंत से सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी और वीडियोस के लिए, क्योंकि हम इसका बहुत जल्दी कैमरा टेस्ट लाने वाले हैं, उसका performance test, speed test, battery charging test, ये भी सब आप लोग को लाएंगे। तब तक के लिए स्टे ट्यून।